सिनेमा हॉल में कोई फिल्म चल रही हो और फिल्म देखने वाला नजरों से लाचार हो तो क्या होगा। उससे फिल्म दिखाई नहीं देगी। सिर्फ शब्दों के अंदाज से उसे फिल्म को समझना है। बगर उस दोरांग क्या होगा जब फिल्मी सीन के दर्मियान चुपती हो और तक्रीबन 30 सेकंड इशारू के जरीए फिल्म की कहानी चल रही हो जाहिर है जिसके पास रोशनी का अभाव है वो इसे समझ सकते हैं वो इसे नहीं समझ सकते ऐसे इस्तिती से निपटने के लिए एक्सल सिनेमा नाम का एक एप मार्केक में तहल का मचा रहा है दृष्टिहीनों के लिए ये एप काफी माई में रखता है क्योंकि फिल्म देखते समय जब कभी साइलिंट इस्तिती होती है और दृष्टिहीन समझने में लाचार हो जाते हैं उस समय ये एप कमाल का काम करता है ये एप फिल्म के स्टोरी को आदियो में बदल देता है ऐसे में दृष्टिहीन को उस साइलेंट सीन के स्थिती समझने में बेहत आसानी होती है और फिल्म के बीच में फिल्म के सीन को ना समझ पाने वाली स्थितियों से दृष्टिहीनों को छटकारा मिल जाता है ये एप फिल्म निर्माताओं या प्रड़क्शन करने वाली कम्पनियों के साथ एक करा के तहट काम करता है हाला कि ये एप फिल्मों के ओडियो ट्रांसलेशन के नजरीय से बना आ गया है जिसके जरीय लोग विमन भाषाओं में किसी भी फिल्म का अनुवात सुन सकते हैं ये एप अभी विस्तार के चरण में है और अभी तक उतनी लोग प्रियता हासल नहीं कर पाया है मगर उमीन है कि आने वाले दिनों में भारत के लाखों द्रिश्टी हीनों को इसका फायदा जरूर मिलेगा NDI Pocket TV के लिए नीरजवर्मा की रेपोट हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और चैनल को सब्स्क्राइब करना बिल्कुल न भूले